दोस्तों गर आप भी शुभुमन गिल को दुनिया का सबसे खतरनाक खिलाडी मानते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा दोस्तों लंबे कॉंट्रोवर्सी के बाद अब सारा तेंदुलकर ने तो शुभुमन गिल के कपड़े पहन कर दिया अपने और गिल के बीच रिष्टे का परदा फाश गिल का सकार्फ पहन कर सारा ने कि अपने प्यार का इज़ार तो पूरे क्रिकेट जगत में मच गया बवाल तो आखिर शुभुमन गिल के कपड़ों में कहां पर सारा तेंदुलकर को देखा गया किस आउटफिट में नज़राई सारा तेंदुलकर क्यों सोशल मीडिया पर ट्रेंड हो रहे हैं सारा तेंदुलकर और शुभुमन गिल सारा ने क्या कुछ बयान देते हुए गिल को लेकर कहा ये तो हम आपको बयान में जरूर दिखाएंगे लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है शुभुमन गिल और येशनस्वी जैसवाल में कौन है दुनिया का सबसे खतरनाग बलेबास नीचे कॉमेंट करके जरूर बता है दोस्तों जहां भारत और इंग्लेंड के बीच पांच टेस्ट मैचों की सीरीज खेली जा रही है सीरीज में टीम इंडिया दो एक से आगे है वहाँ पर उनकी बेटी भी उनके साथ फोटो में मौजूद नजर आ रही है उसी दर्मियान सारा तेंदुलकर इस समय एक चर्चा में बनी हुई है आपको बता दें खबर यहां से निकल कर आ रही है कि सारा तेंदुलकर ने उस फोटो में जो सकार्फ पहना हुआ है वो शुभमन गिल का है क्योंकि कुछ समय पहले शुभमन गिल लंदन गए थे वहाँ पर शुभमन के लिए सकार्फ पहने हुए नजर आये थे हर कोई यही कह रहा है कि सारा तेंदुलकर ने जो सकार्फ पहना है वो शुभमन गिल का ही है क्योंकि फोटो में एक ही रंग और एक ही देजाइन का वो शुभमन गिल नजर आ रहा है तो चलिए हम आपको सारा तेंदुलकर के बयान को सुनाते हैं आगर क्या कुछ सारा तेंदुलकर ने बयान देते हुए कहा है सारा तेंदुलकर ने बयान देते हुए शुभुमन गिल के साथ रिष्टे पर कहा कि भारतिय टीम टेस्ट मैच में इंग्लेंड के खिलाफ शांदार पुर दर्शन कर रही है मेरे सबसे पसंदीता बल्लेबाज शुभुमन गिल का भी बल्ला खुब जमकर दहाड रहा है दोस्तों जब यशस्वी की गेनबाजी से इंप्रेस होकर स्मृती मंधाना ने नकेवल उन से मुलाकात की बल्कि उन से हाथ मिलाते हुए उनकी जमकर तारीफ कर डाली तो यशस्वी जैसवाल का चेहरा तो शर्म से लाल हो गया उस खुबसूरत लम्हे का पूरा वीडियो तो हम आपको दिखाएंगे ही लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है यशस्वी जैसवाल और सर्फरास खान में कौन है दुनिया का सबसे खतरनाग बल्लेबाज नीचे कॉमेंट करके जरूर बता है दोस्तों भारत और इंग्लेंड के बीच चौथा टेस्ट मुकाबला राची के मैदान पर खेला गया इस मुकाबले में भारत के सबसे खतरनाग गेंबाज जस्प्रीद बुम्रा को आराम दिया गया उनकी जगह पर डुमेस्टिक किर्केट के हीरो रहे आकाश दीब को डेब्यू करने का मौका मिला आकाश दीब को राहूल द्रविट ने डेब्यू टेस्ट कैप पहनाया इस मुकाबले में कप्तान रोहित शर्मा को टॉस हारने के बाद पहले गेंबाजी मिली बारती गेंबाज बेहत खतरनाक प्रदर्शन दिखा रहे थे लेकिन इंग्लैंड की ओपनिंग जोड़ी मैदान पर टिकी हुई थी लेकिन कप्तान रोहित शर्मा हार नहीं माने और अपने गेंबाजों से लगातार गेंबाजी करने गए उन्हें आकाश दीप पर सबसे अधिक भरोसा था आकाश दीप ने अपने खतरना गेंबाजी से टीम इंडिया को शुरुआती तीन जटके देकर मैच का पूरा रुख पलट दिया आकाश दीप ने पहले बेंड अगेट और फिर ऑली पॉप उसके बाद जैक रॉली को पवेलियन का रास्ता दिखा कर पूरी इंग्लैंड की टीप की कमर तोड़ दी थी 57 रनों की स्कोर पर इंग्लैंड के तीन बल्लेबाज पॉवेलियन की शोभा बढ़ाने जा चुके थे उनकी गेंदास ही देखकर स्टेडियम में बैटे सभी दर्शक खुशी से जूम उठे लेकिन एक तरफ से जो रूट मैदान पर टिगे हुए थे तो दूसरी तरफ से विकेट की जड़ी लग रही थी अकाशदीब के बाद मुहमद सिराज जड़ेजा और अश्विन ने मिलकर इंग्लैंड के साथ बल्लेबाजों को पवेलियन का रास्ता दिखा दिया वो अपनी गेनबाजी से तो इंग्लैंड गेनबाजों को खूप चक्मा दे रहे थे लेकिन वो विकेट नहीं निकाल सके पहले दिन का केल खत्म हो गया जश्वी जैसवाल की खतरना गेनबाजी को देखकर स्टेडियम में मौझूदा महिला किरकेटर इसमृती मंधाना पूरी तरह से हैरान थी और फिर उन्होंने यश्वी जैसवाल से मिलने के लिए बीच मैदान में पहुँच गई इसमृती मंधाना मैदान में पहुचते ही और फिर जैसवाल की गेनबाजी देखकर इंप्रेस लजर आ रही थी उन्होंने जैसवाल से हाथ मिलाया और उन्हें बधाई थी स्टेडियम में मौझूद कप्तान डोहिच शर्मा से लेकर महिंदर सिंग धोनी भी यश्वी जै तो दोस्तों देखा आपने किस तरह से यश्वी जैसवाल और स्मृती मंधाना के मिलने पर हर कोई खुशे से जहूम उठा लिस्तों चौधे टेस्ट के पहले दिन आकाश दीब की आंधी में उड़े इंग्लिश बलिबाज रांची के मैदान पर अपने डेबी मैच में व किस भारती गेंदबाज ने लिए सबसे अधिक विकेट कितने रनों का मिला टीम इंडिया को पहली पारी के बाद स्कोर ये सब कुछ हम आपको अपने इस मैच की पूरी हाइलाइट में दिखाएंगे लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है आकाश दीब और मुहमत सिरा कौन है दुनिया का सबसे ख़तरना गेंदबाज नीचे कॉमेंट करके जरूर बताएं दोस्तों इंग पर फिर इंडिया और इंग्लेंड चौथे टेस्ट मैच में राची के मैदान पर आमने सामने हुई लेकिन सिक्का उचाला तरोहित के पक्षमें नहीं किरा बलकि बैं करना गेंदबाजी का नजारा दिखा रहे थे बारती टीम हासले से बुलन नजर आ रहे थी वहीं इंग्लेंड के बल्लेबाजों को सिराज का सामना करना बेहत मुश्किल हो रहा था पहले ही ओवर में महम्मद सिराज लाजवाब गेंदबाजी कर मिडन ओवर फैंक दिया इंग्लेंड के दौनों बल्लेबाज अपनी टीम के लिए खाता तक नहीं खोल पाए लेकिन ये दौनों बल्लेबाज मैदान पर टिके हुए थे जैक रॉली अपनी टीम के लिए तेजी से रन बना रहे थे पांच ओवर तक इंग्लेंड का 14 रन बन चुका था एक भी विक केट को धुरुब जुरेल के हाथों कैच पकड़वा कर पवेलियन का रास्ता दिखाया और अपने डेब्यू मैच का पहला विकेट भी लिया इसके बाद भी आकाश दीप रुकने का नाम नहीं लिये ओवर की चौती गेंद पर ने बल्लेबाज आय ओलिपॉप को भी पवेल ने आय आकाश दीपने सोवर की पांचवी गेंद पर जैक रॉली को क्लीन बोल्ड कर पवेलियन का रास्ता दिखा दिया इंग्लैंड टीम की कमर तोड़ दी 57 रनों के स्कोर पर तीन बल्लेबाज इंग्लैंड के पवेलियन लोड गए भारती टीम पहले सेशन में पूरी पवेलियन का रास्ता दिखा कर इंग्लैंड के आधे बल्ले बाजों को पवेलियन के राह दिखा दी 112 रन पर इंग्लैंड के 5 बल्ले बाज पवेलियन लोड गए इसके बाद एंपायर ने लंच ब्रेक कर दिया लंच ब्रेक के बाद जो रूट और बैंच स्टॉक्स मैदान पर बल्ले बाज ही करने आए यह दोनों बल्ले बाज अपनी टीम के स्कोर को दीरे दीरे आगे बढ़ा रहे थे एक बास एक कई चोके लगाया और देखते देखते फ्री टीम के स्कोर को 500 रनों के पार पहुंचाया दौनों बलेबाजों ने मिलकर 50 रनों की अर्ध शतक ये साज़ेदारी भी पूरी की दौनों बलेबाज समल समल कर बलेबाज ही कर रहे थे और देखते देखते एक अच्छी पार्टनर्शिप की तरफ बढ़ रहे थे रूट मैदान पर ठिके हुए थे अर्ध शतक लगा कर खेल रहे थे टीब्रेक तक इन दौनों बलेबाजा ने मिलकर अपने टीम के स्कोर को 61 ओवर में 5 विकेट के नुकसान पर 198 रनों तक पहुचा दिया था दूसरे सेशन में इंगलैंड ने एक भी विकेट नहीं कवाया और अपनी टीम को मजबूत इस्तितीम एज जोरूट ने लाकर खड़ा कर दिया